हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the learners community DU SOL पर। I hope आप सभी ठीक होंगे और आप सभी अपनी अपनी स्टडी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है वो सेमेस्टर 1 की होने वाली है और ये जो सेमेस्टर है सेमेस्टर 1 की जो हमारी हिस्ट्री है हम उसे कवर कर रहे हैं। और ये जो हमारी हिस्ट्री है इसका नाम है प्राचीन समाज यानी ancient society. हम इस वाली बुक को कवर कर रहे हैं जिसमें हम ऑलरेडी unit 1 कवर कर चुके हैं और अभी हमारी यूनिट 2 चल रही है। यूनिट 2 को भी हम दो पार्ट कवर कर चुके हैं यानी पार्ट 1 एंड पार्ट 2 ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। आज हमारा पार्ट 3 होने वाला है। अगर आपने दोनों वो पार्ट नहीं देखे हैं यानी पार्ट 1 एंड पार्ट 2 नहीं देखे हैं तो आप जल्दी से उन्हें चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि तभी आपको पार्ट 3 अच्छे से समझ में आएगा। और पार्ट 3 को समझने के लिए आपको ज़रूरी है कि आप दोनों ही पार्ट्स देख लीजिए जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये जो हमारी यूनिट 2 है इसका नाम है कांस्य युग की सभ्यता भारत और चीन, यानी हम इसमें कांस्य युग की सभ्यता के बारे में बात कर रहे थे और चीन और भारत के बारे में हम चर्चा कर रहे थे। चलिए फिर हमने जहाँ तक कवर कर लिया था उससे आगे हम कंटिन्यू करेंगे, पार्ट 3 की स्टार्टिंग करते हैं। ओके, पार्ट 3 की स्टार्टिंग हमारी कांस्य युग से होने वाली थी, क्योंकि कांस्य युग से ऊपर की जो हमारी हड़प्पा सभ्यता थी उसके बारे में हम ऑलरेडी पार्ट 2 में कवर कर चुके हैं। ठीक है, चलिए अब हम कांस्य युग के बारे में चर्चा करेंगे। प्रारंभिक तृतीय सहस्त्रवादित BCE में सर्वप्रथम कांस्य की वस्तुओं का पता चला चीन की उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में मिली है। यानी प्रारंभ में जो हमें कांस्य की वस्तुएं मिली थी वो सबसे पहले चीन के उत्तर पश्चिम क्षेत्र से मिली थी। इस प्राचीन समय की कांस्य युग के संदर्भ में प्रमुख खोज एलिथोउ क्षेत्र में हुई थी। यानी इसकी जो सबसे पहली जो खोज हुई थी वो एलिथोउ जो क्षेत्र है चीन में वहाँ पर हुई थी, जो 1959 से 1978 और फिर 1999 में खोजी गई। यानी इस दौरान ये सारी ही खोजें हुई थी। ठीक है, एलिथोउ संस्कृति का अवशेष इसके दौरान प्राप्त हुई और इसके तहत 1900 से 1500 BCE के बीच फली फूली। यानी एलिथो जो संस्कृति है वो 1900 से 1500 BCE के बीच में फली फूली थी। इस समय के इस स्थलों से मिला है और ये जो इस समय के जो स्थल हैं यानी ये कहें यहाँ पर जो स्थल हैं उनसे ये सारी चीज़ें हमें मिली हैं, जिससे हम पता लगा सकते हैं कि एलिथो में कांस्य युग की सभ्यता थी। ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे अब हम। ये जो आप देख पा सॉरी ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ ऊपर, ये एलिथो स्थल का मानचित्र है, यानी ये जो चीन का मानचित्र आपको यहाँ दिखा रखा है एलिथो स्थल का, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे। अब हम देखेंगे आगे नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है बस्तियां और घरेलू डाली। एलिथो संस्कृति के अवशेषों में बस्तियों घरों की खोज हुई है जिन्हें मिट्टी से बनी दीवारों से घेरा था। यानी एलिथो जो संस्कृति है उसमें हमें बस्तियां और जो घर थे वो बने हुए मिले हैं और जो घर हैं वो मिट्टी की दीवारों से घिरे हुए थे। शवाधान, इस स्थल से मौर्यता युगीन समाधान के साक्ष्य भी पाए गए हैं जो इस समय की संस्कृतियों को महत्वपूर्ण भाग थे। यानी देखिए ये जो समय है इस टाइम पे मौर्य युगीन जो शवाधान थे वो भी हमें इस स्थान से मिले हैं। कांस्य की वस्तुएं भी मिली हैं। इस स्थान से कांस्य की वस्तुओं के अवशेष भी मिले हैं जिसमें मुख्य रूप से हथियार और बर्तन शामिल हैं। यानी इसमें हमें कांस्य की वस्तुएं भी मिली हैं और जो मुख्य रूप से मिली हैं वो हमें हथियार और बर्तन मिले हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे देखेंगे कांस्य ढलाई। यहाँ से कांस्य ढलाई के प्राचीनतम अवशेष भी पाए गए हैं जो इस समय की तकनीकी का साक्ष्य है। यानी हमें यहाँ से जो कांसा था उसकी जो ढलाई वगैरह की जाती थी, मतलब उसे नई नई शेप में ढाला जाता था, उसके भी साक्ष्य मिले हैं, जिसकी वजह से हमें यहाँ की तकनीक के बारे में पता चलता है कि किस तरह से लोग कार्य करते थे, ठीक है। कांस्य की वस्तुओं का संग्रह है। प्रारंभ में अनुष्ठानिक कार्यों के लिए कांस्य की वस्तुओं के सर्वाधिक प्राचीन संग्रह भी इस क्षेत्र से मिले हैं। यानी जो हमारे अनुष्ठान वगैरह होते थे उन कार्यों के लिए भी कांस्य की जो वस्तुएं प्रयोग में की जाती थी वो भी हमें इस क्षेत्र से प्राप्त हुई हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे नगर नियोजन के, यहाँ का नगर नियोजन किस तरह से था। इसके अंतर्गत हम देखेंगे एलिटो युग के चार चरण। पहले हम देखेंगे तीसरी सहस्राब्दी ईसा पूर्व का अंत यानी पहला चरण। इस चरण में एलिटो शहर एक सहायक नदी की घाटी में स्थित था। यानी एलिटो शहर जो था वो सहायक नदी के स्थान पर स्थित है। शहर का उपजाऊ स्थान इसे सुरक्षित इलाकों के रूप में लाभ पहुंचाता है। यानी इसका जो, जब देखिए नदी के किनारे है तो और जो क्षेत्र होगा या ये कहें वहाँ की जो भूमि होगी वो जाहिर सी बात है उपजाऊ ही होगी, क्योंकि अगर कोई भी क्षेत्र नदी या फिर नदी वगैरह के किनारे होता है तो वहाँ की ज़मीन बहुत ज़्यादा उपजाऊ और अच्छी होती है फसल के लिए, ठीक है। जो हमारा दूसरा चरण है उसको देख लेते हैं। इस चरण में एलिटो शहर और उसके विकास की गति बढ़ गई। यानी हम कह सकते हैं दूसरे चरण के आते आते वहाँ का जो विकास था वो गति में बढ़ गया, यानी अब वहाँ पर विकास होने लगा था। थर्ड पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं, यह एक बड़े शहर के रूप में विकसित हुआ जिसकी आबादी लगभग 30,000 लोगों तक हो गई थी। देखिए यहाँ की जो आबादी थी वो दिन प्रतिदिन बढ़ती गई, 30,000 तक पहुँच गई लगभग में, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी आबादी है उस टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं शहरों के अंदर कई बड़ी इमारतें थी। अब शहरों के अंदर भी कई बड़ी इमारतें बनाई जा रही थी, ठीक है। और जो हमारा तीसरा चरण होगा उसको देख लेते हैं। तीसरे चरण में आप लिख सकते हैं इस चरण में एलिटो शहर और इसके विकास की गति और तेज हो गई। यानी पहले तो गति तेज हुई थी, अब और ज़्यादा भी गति तेज हो गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे आप इसमें लिख सकते हैं शहर के अंदर बड़ी इमारतें बनाई गईं और विभिन्न कलात्मक और वाणिज्यिक उद्योगों का विकास हुआ। यानी पहले भी जो इमारतें थी वो बनाई जा रही थी, वो कुछ कुछ इमारतें बनाई गई थी, पर अब उन इमारतों की जो संख्या थी वो बढ़ गई और कलात्मक और वाणिज्यिक जो उद्योग वगैरह होते थे उनका भी विकास होने लगा। ठीक है, चौथा एलिटो चरण। अब हम चौथे चरण की तरफ चलेंगे। पहला आप इसमें लिख सकते हैं चौथे चरण में, इस चरण में शहर को एक वर्ग के रूप में विकसित किया गया जिसमें सड़कों को समकोण पर काटा गया था। यानी देखिए जैसे हड़प्पा सभ्यता में सड़कों को बनाया गया था समकोण पर काटने वाली, वैसे ही एलिटो शहर में भी समकोण पर काटने वाली सड़कों को बनाया गया था, यानी ग्रिड पद्धति का उपयोग किया गया था। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं शहरों की योजना में प्राकारिकता पाई गई और राजनीतिक व सामाजिक नियोजन की वजह से यह शहर ज़्यादा संरचित और नियोजित बना। यानी हम कह सकते हैं यहाँ राजनीतिक और जो सामाजिक योजनाएं थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा मजबूत और ये कहें बहुत व्यवस्थित शहर बन गया था। ठीक है, अब हम देखेंगे शहर का संबद्धता और कार्यशालाएं। अब हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे, चलिए फिर देख लेते हैं। इसमें आप फर्स्ट पॉइंट लिख सकते हैं शहर का नियोजन का अहम हिस्सा यह था कि यह शहर अपने पड़ोसी क्षेत्र के साथ संबंधित था। ठीक है, नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं इसमें डैन, श्रमिक और कांसे के उत्पादन के लिए कई कार्यशालाएं थीं। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं इन कार्यशालाओं के संचालन में शहर के शासकों का प्रयोजना और नियंत्रण था। यानी ये जितनी भी कार्यशालाएं बनाई गई थी उसमें शहर का जो प्रशासन था उन वो सभी को नियंत्रित करता था ताकि सारी चीज़ें सुव्यवस्थित रूप में चल सकें। ठीक है, नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं इससे शहर के शासकों के समर्थन और श्रमिकों के नियोजन में कौशल की प्रमुख भूमिका का पता चलता है और इसी वजह से जो शासक वर्ग है और जो श्रमिक वर्ग है उसकी जो कौशल है, उसकी जो प्रमुखता है या फिर ये कहें उसकी जो भूमिका है उसका पता भी हमें चल पाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम लोग देखेंगे समग्रीय समझ। समग्रीय समझ को देख लेते हैं। एलिट्रो शहर के विकास और नियोजन की इन चरणों की जानकारी हमें इस समय की चीनी समाज के संरचना और शहरी विकास की समझ में मदद करती है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे अब हम देखेंगे एलिट्रो अर्थव्यवस्था, यानी एलिट्रो शहर जो था उसकी अर्थव्यवस्था कैसी थी। देखिए मुख्य रूप से जो अर्थव्यवस्था थी वो ज़्यादातर कृषि पर ही स्थित थी, क्योंकि देखिए पहले कोई उद्योग वगैरह या फिर ऐसे ट्रेडिंग वगैरह तो चीज़ें होती नहीं थी, कृषि थी तो कृषि पर ही ज़्यादा चीज़ें बेस्ड होती थी। तो सबसे पहले हम कृषि को ही देखेंगे। कृषि में आप लिख सकते हैं एलिट्रो शहर की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार कृषि पर था, यानी जैसे मैंने आपको बताया सबसे मुख्य आधार जो था वो कृषि पर ही होता था। नेक्स्ट आप इसमें लिखेंगे उनकी खेती में गेहूं, विभिन्न प्रकार के बाजरा और चावल की खेती होती थी, यानी यहाँ पर गेहूं के खेती होती थी और विभिन्न प्रकार के बाजरे की खेती होती थी। I hope आपको पता होगा कि बाजरा क्या होता है। ओके, और चावल की भी खेती होती होगी, अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, साथ ही सब्जियों की फसलें और घरेलू जानवरों का पालन भी किया जाता था। यानी साथ साथ ही ये सारी चीज़ें तो उगाई जाती थी, साथ में जो सब्जियां वगैरह होती थी वो भी उगाई जाती थी और जो घरेलू जानवर होते हैं उनका पालन पोषण होता था। घरेलू जानवर मतलब बकरी वगैरह, भैंस वगैरह, जिनसे दूध भी मिल जाता है, ऐसे जानवरों को पाला जाता था। अब हम देखेंगे व्यापार, कि यहाँ का व्यापार कैसा था। ठीक है, सबसे अब हम व्यापार को देख लेते हैं। व्यापार में आप पहला पॉइंट लिखेंगे, व्यापार एक महत्वपूर्ण आर्थिक गतिविधि थी और यह शहर की संपत्ति में महत्वपूर्ण योगदान करती है। देखिए व्यापार जो है वो सबसे महत्वपूर्ण गतिविधि होती है अगर हम आर्थिक रूप में देखें, और जो शहर की संपत्ति होती है उस पर हम डायरेक्ट ही इसका प्रभाव देख सकते हैं व्यापार का। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिखेंगे, इलेक्ट्रो शहर अन्य स्थानों से नमक, तांबा, जेड, कोड़ी, फ्रोजा, काओलिन, मिट्टी, कीमती पत्थर, लकड़ी, जानवरों, खाद्य पदार्थ और बढ़िया तैयार किए गए सामानों का आयात करता था। यानी ये सारी चीज़ें जो था इलेक्ट्रो शहर वो आयात भी करता था, यानी निर्यात के साथ साथ इलेक्ट्रो शहर आयात का कार्य भी करता था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आप इसमें लिख सकते हैं, यह आयात दूसरे स्थानों से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से होता था, जिससे शहर की आर्थिक गतिविधियों को समृद्धि मिलती थी। यानी जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, इन सभी चीज़ों का जो आयात होता था या तो वो प्रत्यक्ष रूप से होता था या फिर अपरोक्ष रूप में होता था, और इससे जो आर्थिक गतिविधियां होती थी उसको बढ़ावा मिलता था। ठीक है, अब हम देखेंगे यहाँ के संसाधनों की प्राप्ति, कि संसाधनों की प्राप्ति किस तरह से होती थी। चलिए देख लेते हैं संसाधनों की प्राप्ति को। पहला पॉइंट आप इसमें लिखेंगे, इलेक्ट्रो के पास अपने निकट के पहाड़ों और नदी घाटियों ने विभिन्न संसाधनों की सही प्राप्ति की सुविधा प्रदान की। जैसे हमने पहले ही देखा था, जो इलेक्ट्रो शहर है ये नदी के किनारे बसा हुआ था, तो यहाँ पर हमें सारी सुविधा मिल जाती थी, पहाड़ वगैरह और जो नदी के घाटी वगैरह होती थी वहाँ पर उपजाऊ ज़मीन और जो प्राकृतिक संसाधन वगैरह होते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध थी। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं, शहरों के पास धातु, नमक और शिकार के अलावा खेती उत्पादों का उत्पादन भी होता था। यानी शहरों के पास सिर्फ धातु, नमक और शिकार के अलावा और भी चीज़ें, यानी खेती के उत्पादन के लिए भी चीज़ें मौजूद होती थी। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं, नदी घाटियों के माध्यम से शहर का व्यापार अधिक दूरी पर स्थित अन्य शहरों और अन्य आसपास के क्षेत्रों के साथ संचार चैनल का विकास करता था। यानी अब ये नदी के किनारे था तो नदी का जो पानी वगैरह होता है या फिर नदी का प्रयोग वो व्यापार में भी करते थे, यानी आसपास के जो क्षेत्र होते थे उनके साथ आवाजाही के लिए भी प्रयोग करते थे नदी का, जिसकी वजह से जो उनका व्यापार था वो और ज़्यादा लंबी दूरी तक हो पाया। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आगे अब हम देखेंगे खनिज के इलिट्रो शहर के खनिज कैसे थे। इसमें आप लिख सकते हैं व्यापार में खनिजों का महत्वपूर्ण स्थान था, जैसे कि कांस्य, जेंड और अन्य शिल्प उद्योगों के लिए जरूरी धातु और खनिज। ठीक है, नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं इन खनिजों की खोज और अन्य प्रसंस्करण शहर की संरचना और आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। देखिए कोई भी खनिज क्यों ना हो, वो शहर के लिए या फिर ये कहें उस क्षेत्र के लिए उसके संरचना और आर्थिक जो विकास होता है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए हमें दिखाई देते हैं। I hope आपको सारी ही चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होंगी। अगर आपको कोई भी डाउट हो या किसी भी पॉइंट में कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। ओके, चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा है कांस्य उत्पादन। ओके, अब हम कांस्य उत्पादन के बारे में चर्चा करने वाले हैं। विशेष प्रणाली, अब हम विशेष प्रणाली की नज़र से देखेंगे। पहला आप इसमें लिख सकते हैं जिया संस्कृति की प्रमुख विशेषता कांस्य के उत्पादन के लिए विशेष प्रणाली का विकास था। यानी जो यहाँ की जिया संस्कृति थी उसका जो प्रमुख विशेषता वो कांस्य के उत्पादन के लिए जो विशेष प्रणाली का यूज़ करते थे उसका जो विकास हुआ वही उनकी प्रमुख विशेषता थी। नेक्स्ट आप हम इसमें देखेंगे इस प्रणाली के माध्यम से कांस्य के बर्तन और अन्य कांस्य उत्पादनों का उत्पादन किया जाता था। यानी जो कांस्य प्रणाली थी इसका जो विकास हुआ, इस विकास की वजह से जो कांस्य बर्तन होते थे और अन्य जो कांस्य की उत्पादन की जो व्यवस्था होती थी या कांस्य के जो बर्तन होते थे और अन्य जो चीज़ें होती थी उनका उत्पाद किया जाता था। ठीक है, अब हम देखेंगे प्रशासनिक संरचना के यहाँ की प्रशासनिक संरचना किस तरह से थी। ठीक है, प्रशासनिक संरचना में फर्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं कांस्य के सामानों के उत्पादन को एक प्रशासनिक संरचना द्वारा बढ़ावा दिया जाता था। यानी जो कांस्य के जितने भी उत्पादन वगैरह होते थे या फिर ये कहें जितनी भी चीज़ें होती थी उनको एक प्रशासनिक द्वारा चलाया जाता था और प्रशासनिक द्वारा ही उन्हें बढ़ाया जाता था। नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं यह संरचना संसाधन, परिवहन, कामकाजी आबादी और कारीगरों को नियंत्रित करती थी। यानी ये जो परियोजना होती थी ये संसाधनों पर, परिवहनों पर, कामकाजी जो आबादी होती थी और कारीगर जो होते थे उन सभी पर नियंत्रण करने का कार्य भी करती थी, ताकि सभी लोग सही तरीके से कार्य कर सके और सही तरीके से या ये कहें सुव्यवस्थित ढंग से सारी चीज़ों को हैंडल किया जा सके। अगर सभी लोग अपनी मनमानी करेंगे तो फिर कोई भी कार्य नहीं हो सकता। इसीलिए ज़रूरी होता है कि जितने भी लोग हैं उनका एक हेड होना चाहिए जो सब पे कंट्रोल करे और सबको डायरेक्शन दे के हमें इस डायरेक्शन में चलना है, तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, चलिए अब हम देखेंगे तकनीकी विशेषज्ञता कि यहाँ की जो तकनीकी विशेषज्ञता थी वो कैसी थी। फर्स्ट पॉइंट आप इसमें लिखेंगे कांस्य उत्पादन के लिए तकनीकी विशेषज्ञता की महत्वपूर्ण आवश्यकता थी। यानी कांस्य के उत्पादन के लिए हमें तकनीकी विशेषज्ञता की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट या ये कहें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि कांस्य जो होता है उसको ढालकर किसी भी ढांचे में या फिर किसी भी रूप में बदलने के लिए हमें तकनीक की आवश्यकता पड़ती थी। ठीक है, नेक्स्ट आप इसमें लिखेंगे खनन और मिश्रण प्रक्रिया, तांबा, टिन और सीसे के अयस्कों की पहचान, खनन, प्रसंस्करण को शामिल करते हैं। यानी इसमें हमें जो हमारी तकनीक थी उसकी वजह से हम तांबा, टीन और सीसा जो है उसको आयात और उसकी जो पहचान है, उसका जो खनन है, कितनी मात्रा में क्या मिलाना है, इन सभी के बारे में हमें हमारी तकनीक बताती थी। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं, धातुओं को प्रस्थापित करने के लिए अलग अलग अनुपातों में मिलाने की प्रक्रिया आवश्यक थी। यानी धातु को किसी भी अन्य रूप में बदलने के लिए कितनी चीज़ कितने अनुपात में मिलानी है, ये प्रक्रिया बहुत ज़्यादा आवश्यक थी और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी। ठीक है, क्योंकि अगर कोई भी चीज़ ज़्यादा या कम हो जाए तो वो चीज़ नहीं बन पाती थी, इसलिए इनका जो अनुपात था वो सही होना आवश्यक था। नेक्स्ट अब हम देखेंगे उच्च तापमान प्राप्त करने के लिए तकनीकी जानकारी की ज़रूरत। यानी कितने तापमान में क्या चीज़ होगी या उच्च तापमान कहाँ यूज़ होगा, कहाँ कम तापमान होगा, इसलिए भी हमें तकनीकी जानकारी की आवश्यकता थी। अब हम देखेंगे उच्च तापमान प्रक्रिया कि उच्च तापमान प्रक्रिया क्या थी। पहला आप इसमें लिखेंगे उच्च तापमान प्रक्रिया को नियंत्रित करने के लिए विशेषज्ञता की आवश्यकता थी। यानी उच्च तापमान जो प्रक्रिया है उसको नियंत्रित करने के लिए हमें उसकी जानकारी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कोई भी बेकार से इंसान हमने वहाँ पहुँचा दिया और वो उसे हैंडल कर रहा है जबकि उसे आता कुछ नहीं है, तो ऐसी जो चीज़ें होती हैं वो बिगड़ जाती हैं। इसीलिए जो व्यक्ति जिस चीज़ में निपुण है, जो व्यक्ति जिस चीज़ को संभाल सकता है, हैंडल कर सकता है, उसे वही चीज़ करनी चाहिए। अगर मैं अपनी जगह किसी एक ऐसे बच्चे या फिर ऐसे इंसान को लाकर खड़ा कर दूं जिसे समझाना नहीं आता, वो तो सिर्फ रीड करके चला जाएगा, क्या आपको समझ में आएगा? नहीं आएगा। तो इसीलिए जिस व्यक्ति की जगह जो है उसे वहाँ नियंत्रित करना या फिर वहाँ नियुक्त करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, ताकि सारी चीज़ें सुव्यवस्थित रूप से चल सकें। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं श्रमिक मॉडल बनाने, पिघला हुआ कांस्य मॉडल में डालने और कास्टिंग को परिष्कृत करने के लिए विभिन्न तकनीकी जानकारियों की आवश्यकता थी। यानी किस मॉडल को किस तरह से ढालना है और जो पिघला हुआ सीसा है उसको किस तरह से डालना है और उसे किस ढांचे में बदलना है, इन सभी की जानकारी के लिए हमें तकनीकी जानकारी की आवश्यकता ज़रूरी थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब हमारा टॉपिक जो स्टार्ट होता है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा प्रशिक्षण और निगरानी। यानी अब हम प्रशिक्षण और निगरानी के ऊपर चर्चा करेंगे। इसमें हम लिखेंगे कांस्य उत्पादन में प्रशिक्षणों को प्रशिक्षित करने, उनके काम की निगरानी करने और स्तर आपूर्ति की सुरक्षितता के लिए प्रशासनिक कौशलता की आवश्यकता आवश्यकता थी। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे अब हम देखेंगे अर्थव्यवस्था और समाज के जो हमारे अर्थव्यवस्था और समाज था वो किस तरह से था। फर्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं, कांस्य के उत्पादन ने बड़े पैमाने पर इस दुनिया में वस्तुओं के लिए एक बड़े अभिजात वर्ग के बाजारों को ग्रहण किया। यानी कांस्य के उत्पादन ने एक बहुत बड़ी पैमाने पर जो अभिजात वर्ग थे उनके जो समूह था उसको बढ़ा दिया। ठीक है, नेक्स्ट अब हम देखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं, इल्ट्रो समाज की अर्थव्यवस्था को समृद्धि मिली। यानी इल्ट्रो समाज जो था और उसकी जो अर्थव्यवस्था थी अब वो बड़े पैमाने पर फैलती हुई हमें दिखाई देने लगी थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे इसका निष्कर्ष। क्या आप इसका निष्कर्ष किस तरह से लिख सकते हैं? इसमें आप लिख सकते हैं, कांस्य उत्पादन का विकास प्रमुख विशेषता थी जिया संस्कृति की और इसे एक प्रशासनिक संरचना द्वारा प्रमोट किया गया। यानी हम कह सकते हैं कांस्य उत्पादन का जो विकास था वो एक प्रमुख विशेषता थी और यहाँ जो जिया संस्कृति थी उसके लिए भी, क्योंकि इसने प्रशासनिक संरचना को भी प्रमोट किया, उसे आगे बढ़ाने का कार्य किया था कांस्य व्यवस्था को। ठीक है, अब हम आगे इसमें लिख सकते हैं, उत्पादन प्रक्रिया के लिए तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता थी, जैसे कि खनन, अयस्कों की पहचान और मिश्रण प्रक्रिया। यानी जैसे मैंने अभी आपको बताया जो उत्पादन प्रक्रिया होती है उसमें तकनीक की आवश्यकता थी ताकि जो खनन प्रक्रिया है, अयस्क हैं और जो मिश्रण की पहचान है वो आराम से हो सके, कितनी मात्रा में क्या चीज़ मिलानी है वो पता चल सके। इसलिए यहाँ के लोगों को तकनीक की बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी और इसी वजह से यहाँ तकनीक का विकास भी हुआ था। ठीक है, कांस्य को प्रतिस्थापित करने के लिए उच्च तापमान प्राप्त करने की तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता थी और उच्च तापमान प्रक्रिया को नियंत्रित करने के लिए विशेषज्ञता की आवश्यकता थी। यानी देखो, कांस्य को किसी और अन्य रूप में बदलने के लिए या उसे कोई और अन्य शेप देने के लिए जो तापमान था, उच्च तापमान, उसकी आवश्यकता थी और उच्च तापमान के लिए वहाँ ज्ञान की आवश्यकता थी और उसको नियंत्रित करने के लिए भी ज्ञान की आवश्यकता थी, विशेषज्ञता की आवश्यकता थी। ऐसा नहीं है कोई भी कितना भी तापमान बढ़ा दो, नहीं, एक लिमिट होती है हर चीज़ की, तो उस लिमिट तक पहुंचाने के लिए वहाँ तकनीक की आवश्यकता थी और ज्ञान की आवश्यकता थी। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इसमें आप लिख सकते हैं, इस उत्पादन ने एल्ट्रो समाज की अर्थव्यवस्था को समृद्धि दिलाई और एक बड़े अभिजात वर्ग के बाजारों को बढ़ावा दिया। यानी हम कह सकते हैं ये जो हमारी कांस्य युग था इसने अल्ट्रो समाज की जो अर्थव्यवस्था थी उसको समृद्धि दिलाई और उसे आगे बढ़ाने का प्रयास किया और वहाँ की जो अभिजात वर्ग था उसको बढ़ाने का भी प्रयास किया। I hope आपको ये पूरा निष्कर्ष और ये पूरा ही चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपने ये तीनों वीडियोस देख ली होंगी तभी आप ये लास्ट वाली वीडियोस देख रहे हो, यानी हमारी थर्ड वीडियो। अगर आपको तीनों ही पार्ट में यानी इसको लगाकर किसी में भी कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज आप मेरी वीडियो को लाइक करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड फॉर मोर कनेक्टिविटी आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमारी इंस्टाग्राम आईडी को चेकआउट कर सकते हैं।
ये हमारे Telegram ग्रुप का लिंक है, अगर आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। ओके, एंड सबसे इन्फॉर्मेशन चीज़ जो हमारी मोस्ट इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ है, फर्स्ट मैं आपको बता दूं, आपने अभी तक I hope अगर आप लास्ट तक वीडियोस देख रहे हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा। एंड अगर आप चाहते हैं कि आप जो अभी पढ़ रहे हैं ये सारे ही नोट्स आप सेल्फ स्टडी कर पाएँ और ख़ुद देख पाएँ, तो आपको हमारा app the learners community DUSOL को सिंपली डाउनलोड करना है। आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा ये इजीली, जैसे ही आप हमारे ऐप का नाम डालोगे। और ये हमारे ऐप का लोगो है, जैसे कि आप देख सकते हैं the learners community DUSOL ये हमारा ऐप है। इसमें आप ये सारे ही फीचर्स देख पाएंगे। आपकी स्टडी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाएंगी। आपको यहाँ नोट्स भी मिल जाएंगे, बुक्स भी मिल जाएंगी, sol की बुक्स भी मिल जाएंगी, हमारे नोट्स भी मिल जाएंगे, वीडियोस भी मिल जाएंगी और जो भी कॉलेज की अपडेट वगैरह होती हैं वो भी मिल जाएंगी। आप अपना होल टिकट वगैरह और एग्ज़ाम से रिलेटेड हर इन्फॉर्मेशन यहाँ देख पाएंगे। तो आप बिना देरी करे आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching everyone.